नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Strategic Taiyari चैनल पे। आज हम बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों पर, जैसे YouTube पर फैली जो तैयारी संबंधित जो चैनल हैं उनका यूटिलाइजेशन कैसे किया जाए, कैसे नकली और असली में फ़र्क करें और कैसे जेन्युइन चीज़ को तुरंत पकड़ लें एक झटके में, क्योंकि मार्गदर्शन बहुत ज़रूरी है, लेकिन हाँ भ्रामक नहीं होना चाहिए। और दूसरी बात, आपका समय बहुत कीमती है, क्योंकि तैयारी के चरण के जो दो साल होते हैं ना, वही आपको मैक्सिमम आउटपुट देता है। क्योंकि जैसे जैसे तैयारी बढ़ती जाती है वैसे वैसे आपका मोरल अगर सिलेक्शन नहीं हो रहा तो डाउन होगा और आपकी एनर्जी डाउन होगी, ठीक है। और एनर्जी और मोरल डाउन हुआ तो सिलेक्शन कभी नहीं हो सकता, ठीक है। मोटिवेशन की बात रही तो कहीं से भी मिल सकता है, चाहे वो चींटी हो चाहे वो हाथी हो। चींटी से मिला हुमायूं को, साम्राज्य खड़ा कर दिया, हाथी से मिला जैन धर्म को, पूरे पूरी एक धर्म बन गया, ठीक है, हाथी से, ठीक है। ये सब चीज़ें हैं कि कहाँ से आपको मिलता है, लेकिन आपको कुछ चीज़ें जान लेनी चाहिए कि टैलेंट, और मैं बाकी इस पे दे चुका हूँ, लेकिन टैलेंट सुनिए क्या है। टैलेंट चीज़ों को आसान कर देता है। जैसे कोई भी चीज़ आपने देखी, जैसे अभी आप एक स्टूडेंट हैं, आपने कभी कोई एक चीज़ अभी देखी और उसको देखते ही आपने जज कर लिया कि ये मेरी पढ़ाई संबंधित चीज़ नहीं है या मुझे मिसगाइड कर रही है, तुरंत स्किप करिए। और कैसे करना है YouTube पे, कैसे अच्छी चीज़ें और बुरी चीज़ में फ़र्क करना है, क्योंकि YouTube पे बहुत से अच्छे चैनल हैं, वहाँ तक आप पहुँच ही नहीं पाते। आप पहुँचते कहाँ हैं, जिसमें लिखा रहेगा सनसनीखेज कुछ चीज़ें रहेंगी, चटपटी मज़ेदार और चुटकुलेबाजी संबंधी चीज़ें होंगी, पढ़ाई संबंधी, उसी में आप घुसते हो कि सर बहुत, कोई अगर टीचर है बड़ा अच्छा मजाकिया अंदाजे पढ़ाता है या कुछ करता है, अरे बड़े अच्छे सर हैं, ये है वो है। मेरे फेज में भी यही आया था, ठीक है। उससे कुछ नहीं होता, उस समय तो अच्छा लगता है, लेकिन बाद में तीन साल बाद उसी वही लड़का उस टीचर को गाली दे रहा होता है। क्यों? क्योंकि उसका समय बर्बाद हो गया ना, उसे वो चीज़ पता ही नहीं चल पाई जो पता चलनी चाहिए थी उस समय में। तो क्या वो खुद से पढ़ना स्टार्ट किया। देखिए YouTube पे देखिए कैसे पहचानेंगे। सबसे पहले सनसनीखेज कुछ भी हो तुरंत स्किप करिए। दूसरी चीज़, जब कोई कहते कि टॉप फिफ्टी इसके बाहर कुछ नहीं, टॉप सौ इसके बाहर कुछ नहीं, इतना पढ़ लो सिलेक्शन पक्का, ठीक है। इसके बाद एक चीज़ और है कि कैसे इनको पहचाने, तो दो तरीके तो ये होगा। तीसरी चीज़, कोई अगर टीचर अगर मार्गदर्शन दे कि ये, इस, ये है बुक लिस्ट, इसको पढ़ लो, इससे सिलेक्शन होगा, ठीक है। और उसके बाद अगर वो बताता है कि बुक लिस्ट पढ़ लो या ये सब्जेक्ट पढ़ लो या ये सिलेबस में ये टॉपिक्स पढ़ लो, तो तो अच्छी चीज़ है। लेकिन वो कहे कि ये चीज़ें मैं पढ़ा दूंगा, इसके बाहर कुछ नहीं आएगा, ठीक है, तो समझ लो कि वो सीधे सीधे आपको मिसगाइड कर रहा है। इस चीज़ को पहचानना सीखिए, सनसनी से बचिए, क्योंकि YouTube पे अच्छी चीज़ें भी हैं, चाहे ओनली आईएएस देखिए चाहे स्टडी आईक्यू देखिए, बहुत अच्छे चैनल हैं, इनको आप फॉलो कर सकते हैं। लेकिन स्टडी आईक्यू में भी क्या चीज़, करंट अफेयर्स का पार्ट, ओनली आईएएस में क्या, वो तो पूरा कर सकते हैं आईएएस वाले, बाकी किसी की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चीज़ें अच्छी पहचानना आपके नज़रिए से है।
अगर आप चीज़ों को नहीं पहचान सकते तो सिलेक्शन मुश्किल नहीं, नामुमकिन है, क्योंकि इतनी ज़्यादा चीज़ें हैं, हज़ारों लाखों चैनल चल रहे हैं, आपको तो एक ही दो सबको तो फॉलो करेंगे तो सिर्फ समय ही बर्बाद होगा ना। और यूट्यूब से पढ़ाई नहीं की जाती, सिर्फ मार्गदर्शन लिया जाता है कि कैसे चीज़ों को जानना है, ठीक है। अगर एक बार कहानी सुन ली तो उसके बाद अच्छे से पढ़ाई हो जाती है। लेकिन आप सोचेंगे कि एक एक एमसीक्यू लगा लगा के मैं तैयारी करके निकल जाऊँ ना, तो एमसीक्यू लगाने से कुछ नहीं होगा। सिलेक्शन का प्रारूप बहुत बदल चुका है अब। अब वो समय गया जब पूछ लेते थे कि हुमायूं कौन था, ठीक है। अब समय बहुत बदल चुका है, अब सीधे सीधे राज्य व्यवस्था पूछी जाती है, ठीक है। यही सब कारण जो जान लेनी चाहिए। मैंने सोचा कि कुछ आपको बताया जाए कि कैसे करना है, क्योंकि इतने अच्छे अच्छे चैनल हैं, आप उनको फॉलो ना करके अनगिनत और फर्जी चैनलों को फॉलो करते हैं, या अच्छे चैनल भी कभी-कभी जब सनसनीखेज चीज़ें डालने लगे ना तो उनको तुरंत अनसब्सक्राइब करके निकल लो। क्या तुम्हारा समय बहुत कीमती है यार। शुरुआत में अगर तैयारी नहीं समझे ना तो जब तीन चार साल हो जाएंगे ना, जब एनर्जी और मोरल डाउन हो जाएगा ना, उसके बाद तुम ही इन चीज़ों को उल्टा सीधा कहोगे, ठीक है। इसलिए समय को पकड़ो। समय खुद कहता है कि अगर टाइम को अगर पास करोगे तो एक दिन ऐसा आएगा टाइम तुम्हें पास नहीं होने देगा। सीधी बात है यार, समय को पकड़ के चलो, समय मूल्यवान है, ठीक है। ये सिर्फ लगता है, लेकिन जैसे जैसे पच्चीस साल की एज होती है, क्योंकि एक उम्र होती है सोलह से पच्चीस साल, लड़कियों के लिए सोलह से बाईस साल, इसमें व्यक्ति नशे में रहता है। नशा किस चीज़ का? जोश का, ठीक है, कि मैं सब कुछ कर दूंगा, दुनिया तोड़ दूंगा, हिला दूंगा, मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, एक बार पढ़ूंगा मैं टॉप कर जाऊंगा, ये सब चीज़ें रहती हैं। जैसे ही पच्चीस क्रॉस हुआ, अपने आप ही एक ऐसी चीज़ भावना आ जाती है दिल में कि यार अब हमसे नहीं होगा, जो मिल जाए ठीक। जो लड़का आई ए एस के सपने देख रहा था, अब वो लेखपाल और जितने छोटे वो जो भी मिल जाए ठीक, जो मिल जाए, मतलब चूजर कान भी बेगर्स, पर यहाँ होता है बेगर कान भी चूजर्स, ठीक है। भिखारी कोई चुन नहीं सकता, ठीक है। वहाँ ये चीज़ आ जाती है। तो क्यों आ जाती है? क्योंकि समय बर्बाद कर चुके हैं अब हम, ठीक है। अब हमारे अंदर वो जोश नहीं, वो मोरल नहीं रहा, क्योंकि कुछ भी मिल जाए हम सबसे सेटिस्फाइड है। उसके बाद देखेंगे कि हमें बड़ा क्या करना है, ठीक है ना। हमने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया समय के साथ। अगर समझदार रहते ना तो शुरुआत में कॉम्प्रोमाइज़ करने की बाद में जरूरत ही ना पड़ती। समझदारी आई कैसे? क्योंकि हमने तो ऐसे स्कूल इंटर कॉलेज से पढ़ रखा है, हम कोई कॉन्वेंट स्कूल के बहुत हाई फाई तो हैं जो हमारा पहले से ही गाइडेंस है कि हमें ये चीज़ करनी है, वो करनी है। हम तो नॉर्मल स्कूल से यूपी के बोर्ड के पढ़े लोग लोग, लोग हैं, या सीबीएसई बोर्ड के भी कौन से अच्छे स्कूल हैं, ठीक है। तो कैसे करनी है ये चीज़ पे डिस्कस किया जा रहा है इसमें, ठीक है। देखिए यही कारण है कि मैं सिर्फ आपको स्ट्रेटजी देता हूँ, सिलेबस बताता हूँ और उसका एनालिसिस करता हूँ और कुछ चीज़ें केवल मार्गदर्शन। और जब भी मैं स्ट्रेटजी देता हूँ तो ऐसी स्ट्रेटजी देने की कोशिश करता हूँ जिससे आप खुद बोले, समझे ना। वही मार्गदर्शन अच्छा होता है जो आपकी कैपेसिटी बिल्डअप का काम करे, ठीक है। कैपेसिटी बिल्डअप, ये नहीं कि आप इतना पढ़ लो ये हो जाएगा, नहीं, आपकी क्षमता का निर्माण कि आप खुद सक्षम हो सकें तभी आप अपना काम कर पाएंगे। नहीं अगर आप किसी अगर टीचर कहे कि मुझ पे आश्रित हो जाओ मैं सब करा दूंगा, तो कुछ नहीं होने वाला, समझो। वो बेवकूफ़ बना रहा है, सिर्फ और सिर्फ पैसे कमाने का सिर्फ एक जरिया बना लिया उसने और कुछ नहीं है, ठीक है। सिर्फ मार्गदर्शन दे कि तुम्हें ये करना है, ये करना है, ये करना है। अगर वो कहे नहीं मैं ये कराऊंगा, ये कराऊंगा, ये कराऊंगा, बस अंतर जरा सा होता है, वह पहचानना आपको है। आप खुद निर्धारित करिए आप टैलेंटेड हैं या बेवकूफ़ हैं, क्योंकि बेवकूफ़ क्यों बनते हो यार? दुनिया तो बेवकूफ़ बना रही, तुम क्यों बनते हो? तुम्हारा समय बहुत कीमती है। हज़ार एक एक चैनल के अगर पाँच मिनट का ही वीडियो हो तो भी मत देखो यार, अगर समय बर्बाद हो दिमाग खराब हो रहा है तो, ठीक है। इसलिए स्किप करो और इन चीज़ों को पहचानना सीखो, तभी सिलेक्शन होगा। सिलेक्शन होने के लिए सिर्फ छः महीने काफ़ी हैं अगर मार्गदर्शन सही मिल जाए, नहीं तो चार पाँच साल भी काफ़ी नहीं है, चाहे जितना करते रहो नहीं होने वाला, क्योंकि नींव ही खराब हो गई तो कभी महल अच्छा नहीं बनेगा, ठीक है। इन्हीं सब बातों के साथ अपनी बाड़ी को विराम देता हूँ। Thank you very much for watching this video.